नमस्कार, NAGPURHulchal में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
महामेट्रो के रिच फोर में आवश्यक निर्माण कार्य होने की वजह से इक्का लाइन पर 1 से 10 दिसंबर तक मेट्रो ट्रेन सेवा बंद करने का निर्णय लिया गया था, लेकिन संबंधित निर्माण एवं रखरखाव कार्य समय से पहले समाप्त होने के कारण कल 7 दिसंबर से ही मेट्रो सेवा इक्का लाइन पर दोबारा शुरू किया जा रहा है। मंगलवार से सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर स्टेशन के बीच फिर से मेट्रो ट्रेन चलने लगेगी। महामेट्रो ने यात्रियों की सुविधा के लिए वैकल्पिक निःशुल्क फीडर बस सेवा की व्यवस्था की थी। सीताबर्डी इंटरचेंज से झांसी रानी चौक मेट्रो स्टेशन के बीच ये सेवा प्रदान की गई। यात्रियों ने इस सुविधा का भरपूर लाभ लिया। ऑरेंज और इक्का लाइन पर यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए फीडर बस सेवा बेहद लाभदायक साबित हुई। महामेट्रो के रिच फोर सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर के बीच निर्माण कार्य तेजी से पूरा किया गया। समय से पूर्व कार्य पूर्ण होने की वजह से सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर स्टेशन तक मेट्रो सेवा फिर से शुरू किया जा रहा है। उल्लेखनीय है कि हमेशा की तरह इस बार भी मेट्रो ट्रेन ने निर्धारित समय से पहले ही अपना कार्य पूर्ण कर लिया है। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में विश्व मृदा दिवस ऑनलाइन मनाया गया। हर साल 5 दिसंबर को दुनिया भर में विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 68वीं सामान्य सभा की बैठक में पारित संकल्प के द्वारा 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाने का संकल्प लिया था। दुनिया में मिट्टी के बिना कोई खाद्य सुरक्षा नहीं हो सकती है। इसी के चलते मिट्टी प्रबंधन के महत्व और इसे प्राकृतिक धरोहर समझकर इसके संरक्षण के लिए ये दिन समर्पित किया गया है। इस दिन को तमाम खाद्य व कृषि संगठनों द्वारा मनाया जाता है। खेत में ज्यादा रासायनिक उर्वरकों का उपयोग करने से मिट्टी की संरचना खराब होने लगती है, जबकि फसल की अच्छी पैदावार के लिए मिट्टी का उपजाऊ और स्वस्थ रहना बेहद जरूरी होता है। मिट्टी की उर्वरता शक्ति को बरकरार रखने के लिए संतुलित पोषण की मुख्य भूमिका रही है। लौह, जिंक, कॉपर जैसे तत्वों के उचित मात्रा के प्रयोग से फसल को फायदा होता है। मिट्टी में उर्वरता बनाए रखने के लिए लंबी और तेजी से बढ़ने वाली फसलों के पास में बौनी फसलों को लगाना अत्यंत लाभदायक माना जाता है। नाग Vidarbha transport commission agent association की वार्षिक सभा सतीश घांगर की अध्यक्षता में ओसवाल भवन में संपन्न हुई। इस बैठक में सारे ट्रांसपोर्टर की सहमति से पार्सल बुकिंग की समय सीमा शाम के 7 बजे तक करने का निर्णय लिया गया है। इतवारी, मारवाड़ी चौक, सतरंजीपुरा में ट्रैफिक की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। इसके मद्देनजर प्रशासन को इस बारे में ज्ञापन सौंपने का निर्णय लिया गया। कलमना गन्ना मार्केट के पास 150 से ज्यादा दुकानें खाली पड़ी है। पिछले 5 साल से उन दुकानों में जंग लगता नजर आ रहा है। कलमना के दुकानदार या आसपास के ट्रांसपोर्टर जगह की मांग कर रहे हैं, पर अभी तक इस बारे में कोई कार्रवाई नहीं हुई है। यदि जल्द सरकार ने निर्णय नहीं लिया तो सारे ट्रांसपोर्टर अपनी सेवाएं बंद करने के लिए विवश हो जाएंगे। इस सभा का संचालन राकेश गुप्ता ने किया। वार्षिक कार्यक्रम में एसोसिएशन के सैयद रिजवान, शेख हसन, चेतन सत्रा, हरबंस कोरा, अब्दुल रजीक, राकेश साहू, विपिन जैन, राकेश गुप्ता और सभी पदाधिकारी उपस्थित थे।
सेवाभावी संस्था सक्करदरा व्यापारी संघ के तत्वावधान में स्नेह मिलन का रोचक आयोजन कैफे डिस्को परिसर में किया गया। कार्यक्रम में मंच पर सक्करदरा पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ निरीक्षक धनंजय पाटिल, व्यापारी संघ के संस्थापक डॉक्टर मनमोहन राठी, नरेंद्र सतीजा, कार्याध्यक्ष सत्तार खान पठान और अध्यक्ष सतीश चौधरी उपस्थित थे। आरंभ में पाटिल का सत्कार शॉल व श्रीफल देकर किया गया। अपने प्रास्ताविक में डॉक्टर राठी ने संस्था की गतिविधियों के बारे में जानकारी दी एवं पुलिसकर्मियों तथा उनके परिजनों हेतु चिकित्सा शिविर का आयोजन करने का प्रस्ताव रखा। कवि अनिल मालोकर ने हास्य व्यंग की रचनाएं प्रस्तुत कर समा बाँध दिया। अपने संबोधन में पाटिल ने कहा कि व्यापारियों की संस्था का सामाजिक योगदान सराहनीय है। उन्होंने सुरक्षा संबंधित उपाय बताते हुए सतर्क रहने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए नागरिकों का सहयोग मिलना बेहद जरूरी है। हर व्यक्ति एक तरह से सामाजिक पुलिसकर्मी है और हमें हमेशा जागरूक रहने की आवश्यकता है। कार्यक्रम का संचालन नरेंद्र सतीजा ने किया। आभार राजू कावले ने माना। कार्यक्रम में गणेश जायसवाल, मधुकर टुले, हनी वाधवानी, चंद्रकांत बनोदे, सुधाकर राउत, महेश वाधवानी आदि की उपस्थिति रही। जैताला के रमाबाई आम्बेडकर नगर मैदान में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस की पूर्व संध्या पर प्रबुद्ध बहुउद्देशीय धर्मार्थ संगठन और बुद्ध इंटरनेशनल स्कूल ईसासानी द्वारा प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में क्षेत्र के छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। अतिथियों द्वारा उन्हें प्रोत्साहन पुरस्कार प्रदान किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता Nagpur जिला बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष संदीप मेश्राम ने की। मुख्य अतिथि के रूप में बसपा के वरिष्ठ नेता उत्तम शेवड़े, डॉक्टर नागसेन चौहान उपस्थित थे। प्रस्तावना सुनंदा नितनवरे ने रखी। कार्यक्रम का संचालन बौद्ध स्कूल के निदेशक सदानंद जांगवाड़े ने किया और आभार प्रदर्शन सागर वराड़े ने माना। कार्यक्रम के सफलतार्थ प्रज्ञा गायकवाड़, सूरज पाटिल, दिनेश लिंगायत, भूमिका दहीवाले, आर्य मानवटकर, श्रुति वासनिक, आरुषि बैज, मैत्री श्रंगारे, आकाश चिंचखेड़े, आदर्श रामटेके, अवनी माने, अर्नव इंगले आदि ने प्रयास किए। इस प्रतियोगिता में तृषा साठवने, आदित्य बैज, समीक्षा वाघमारे, प्रार्थना टोपे, कुणाल लोखंडे, सर्वश्री नितनवरे, सरिता मानवटकर, मयंक डांगे, विनय वागले, स्नेहल लबाड़े, वंशिका डोंगरे, संघर्ष खैरकर, शोभित शेवारे, बिराज विमलकर, आयुष दाफे, आर्य पाटिल, सौम्या वर्मा, दीक्षा शेवारे, नमिता काले, मोनिका विमलकर, पीहू पाल, काजल पाल, निशांत दांभरे आदि छात्र छात्राओं ने भाग लिया। पुणे में बाल गंधर्व भवन में संपन्न हुई फिल्म प्रतियोगिता में एनएचएआई व जनाक्रोश की short film for better tomorrow traffic rules को सर्वोत्तम शॉर्ट फिल्म निर्माण का पुरस्कार प्रदान किया गया। इस स्पर्धा में 140 शॉर्ट फिल्म बनाने वाली टीमों ने हिस्सा लिया था। इसके साथ ही सबसे बेहतरीन फोटोग्राफी का पुरस्कार शैलेश नारायण अनिखिंडी को प्रदान किया गया। ये शॉर्ट फिल्म संस्था के सचिव रवि कोचखेड़ीकर तथा जनाक्रोश के सभी सदस्यों के प्रयासों से Nagpur में ही शूट किया गया था।
इस शॉर्ट फ़िल्म को राणा मजुमदार ने संगीत दिया तथा इसका डायरेक्शन मनोज पिताड़ी ने किया। इस शॉर्ट फ़िल्म की शूटिंग Nagpur के वर्धा रोड पर बने भारत के पहले डबल डेकर पुल पर की गई। फ़िल्म में सीआईडी फ़िल्म दयानंद शेट्टी के साथ Nagpur के कलाकारों ने उत्तम अभिनय कर शॉर्ट फ़िल्म को सफल बनाने में योगदान दिया। मेट्रो के प्रोजेक्ट में सबसे कठिन कार्य था गड्डी गोदाम में स्ट्रक्चर का निर्माण करना, क्योंकि यहाँ पर फोर लेन की सुविधाएँ विकसित होंगी। देश में अब तक ऐसा स्ट्रक्चर नहीं बना है जिसमें एक के ऊपर एक चार मोड में ट्रांसपोर्ट की सुविधा हो। इस कार्य को सहज और सरल रूप से करने के लिए मेट्रो प्रबंधन ने स्ट्रक्चर डिज़ाइन को मंजूरी दी। अब इस स्ट्रक्चर का निर्माण बुटीबोरी स्थित फैबटेक फैक्ट्री में किया जा रहा है। स्ट्रक्चर बनकर तैयार है और इसे गड्डी गोदाम स्थित साइट में लगाना बाकी है। इस स्ट्रक्चर के लगते ही निर्माण कार्य को और गति मिल जाएगी और एक बड़ी एवं चुनौतीपूर्ण समस्या का समाधान हो जाएगा। इस अहम कार्य को जनवरी के अंत तक पूरा कर लिया जाएगा। जानकारों ने बताया कि ट्रेन यातायात को रोके बिना ही स्ट्रक्चर को बनाने और लगाने की पहल की जा रही है। इंजीनियरिंग का ये अद्भुत नमूना होगा। इसके पूर्व भी महामेट्रो ने Nagpur में कई नए प्रयोग किए हैं। इन प्रयोगों को राष्ट्रीय स्तर पर सराहना मिली है। अब ये एक और नया कीर्तिमान साबित होगा। यहाँ पर तल में सड़क, इसके बाद रेल और फिर फ्लाईओवर और इसके ऊपर मेट्रो के लिए यातायात मार्ग का निर्माण किया जाएगा। कल्पना प्रकाश फाउंडेशन और विदर्भ चेस एकेडमी द्वारा आयोजित द्वितीय जीएच रायसोनी स्मृति All India FIDE Rapid Rating Chess Championship के छठे राउंड में शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी ग्रैंड मास्टर देबाशीष दास और द्वितीय वरीय अंतर्राष्ट्रीय मास्टर अन्वेष उपाध्याय को भारी उलटफेर के चलते हार झेलनी पड़ी। देबाशीष को जहाँ आईएम अमेय ऑडी ने परास्त कर दिया, वहीं दूसरे बोर्ड पर अन्वेष को सीएम कुशाग्र मोहन ने मात दे दी। हिंगना स्थित रायसोनी अभियांत्रिकी महाविद्यालय के सभागृह में आयोजित स्पर्धा में देश भर से 342 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। प्रतियोगिता का उद्घाटन पूर्व राज्यसभा सदस्य अजय संचेती ने किया। इस अवसर पर Nagpur चेस एसोसिएशन के अध्यक्ष निशांत गांधी, महाराष्ट्र शतरंज संघ की टूर्नामेंट समिति के सदस्य एस एस सोमन, कल्पना प्रकाश फाउंडेशन के सचिव भूषण श्रीवास आदि मान्यवर उपस्थित थे। स्पर्धा के छठे राउंड के मुकाबले में सबसे बड़ा उलटफेर हुआ। पाँचवें राउंड में लगातार जीत दर्ज करने के बाद जीएम देबाशीष दास को छठे दौर में अमेय ऑडी ने मात दे दी। ऑडी ने किंग पॉन ओपनिंग से आगाज़ किया, जिसका जवाब देबाशीष दास ने सिसिलियन टेक्निक से दिया। चालीसवें मूव में टॉप स्पीड खिलाड़ी ने बहुत बड़ी गलती की और ऑडी ने मौके का फ़ायदा उठाकर जीत हासिल कर ली। कोरोना के नए संस्करण ओमिक्रॉन के संभावित खतरे को देखते हुए Nagpur महानगर पालिका ने स्वास्थ्य सुविधा को मज़बूत करने पर ध्यान केंद्रित करना शुरू कर दिया है। कोरोना की तीसरी लहर के संभावित खतरे के मद्देनजर Nagpur महानगर पालिका द्वारा स्वास्थ्य सुविधाओं पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है ताकि हर जरूरतमंद मरीज़ को समय पर इलाज मिल सके। इसी कड़ी में राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज Nagpur विद्यापीठ के श्री जमनालाल बजाज प्रशासनिक भवन में एक सौ निन्यानवे बिस्तरों वाला अत्याधुनिक कोविड अस्पताल स्थापित किया गया है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने हाल ही में इस कोविड अस्पताल का निरीक्षण किया। इस अवसर पर विद्यापीठ के कुलपति संजय दुधे, मनपा के उपायुक्त मिलिंद मेश्राम, चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, डॉक्टर दहीकर आदि मौजूद थे।
यूनिवर्सिटी के कोविड अस्पताल में नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट व अनुसंधान संस्थान की ओर से सभी सुविधाएं मुहैया कराई गई हैं। अस्पताल में उपचार के लिए डॉक्टर व अन्य कर्मचारियों की व्यवस्था मनपा की ओर से की जाएगी। इस कोविड अस्पताल में फार्मेसी, पेंट्री आदि भी उपलब्ध होगी। ये अस्पताल यूनिवर्सिटी के प्रशासनिक भवन की पहली, दूसरी और तीसरी मंजिला पर स्थित है और इसमें एक लिफ्ट भी उपलब्ध है। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल हेती सुरला में नौसेना दिवस ऑनलाइन मनाया गया। छात्र छात्राओं ने नौसेना दिवस पर रोचक एवं ज्ञानवर्धक जानकारी स्कूल के शिक्षकों के साथ साझा की। नौसेना दिवस हर वर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है। स्कूली विद्यार्थियों ने रोचक एवं ज्ञानवर्धक पठनीय सामग्री का संकलन किया। उन्होंने सत्रहवीं शताब्दी के मराठा सम्राट छत्रपति शिवाजी महाराज का नौसेना के गठन एवं विकास में योगदान संबंधित जानकारी भी साझा की। Gateway of India beating retreat ceremony का आयोजन देखने योग्य है। इस बारे में भी छात्राओं ने जानकारी दी। अरविंद देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी निर्देशक एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा की नई कार्यकारिणी की घोषणा मंगलम स्थित भाजपा कार्यालय में की गई। कार्यकारिणी का गठन भाजपा नगर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके के निर्देशानुसार एवं मोर्चे के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक की प्रमुख उपस्थिति में हुआ। नए पदाधिकारियों को परिचय पत्र पुष्प देकर स्वागत किया तथा मान्यवरों से उनका परिचय कराया गया। इस अवसर पर संगठन मंत्री सुनील मित्रा, पूर्व उप महापौर जैतुन नबी अशफाक पटेल, पूर्व अध्यक्ष शेख फिरोज, प्रदेश सचिव असलम खान, दीवान शाह अली, पूर्व नगर सेवक मोहम्मद शफी रिजवी व इब्राहिम चूड़ी वाले भाजपा महिला आघाड़ी अध्यक्ष शारिक कुरैशी सहित अन्य पदाधिकारीगण मंच पर उपस्थित थे। दक्षिण मंडल में अध्यक्ष मोहम्मद शफी रिजवी, महामंत्री इमरान शेख और नजमा बेगम, पूर्व मंडल में अध्यक्ष ग्यासुद्दीन काजी, महामंत्री बाबू खान, पश्चिम Nagpur में अध्यक्ष अकील खान, अल्पसंख्यक मोर्चा के तीन महामंत्री नियुक्त किए गए हैं, जिनमें राशिद काजी, छोटे साहब खान और इरशाद हुसैन का समावेश है और संपर्क प्रमुख मोहम्मद रशीद शेख तथा प्रवक्ता शमीम एजाज को बनाया गया है। इसी तरह अर्चना गिड़ेकर, इरफान कबाड़ीवाला, अब्दुल अमानी कुरैशी, केतन सेठिया, अमजद खान, संजय जैन, हुमैरा खान, फिरोज खान, शबाना शेख, अर्चना देवघरे, प्यारे कुरैशी, वसीम अंसारी भी विभिन्न पदों पर नियुक्त किए गए हैं। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में पिछले दिनों प्रदूषण नियंत्रण दिन मनाया गया। विद्यार्थियों ने इस अवसर पर स्कूल के शिक्षकों के साथ अपने निबंध, पेंटिंग, पोस्टर, बुलेटिन साझा किए। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने विद्यार्थियों द्वारा निर्मित हस्तलिखित पर्यावरण विशेषांक का लोकार्पण भी किया। उन्होंने सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन करते हुए कहा कि बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम जनजागृति एवं जनसहयोग से ही संभव हो सकता है। प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण बढ़ते हुए वाहनों की संख्या एवं सिमटते हुए जंगल है। वायु प्रदूषण को रोकने हेतु अपने वाहनों का सही तरीके से ख्याल रखना अत्यंत आवश्यक है। मनुष्य के आसपास के वातावरण में हानिकारक जीवननाशक विषैले पदार्थों के एकत्रित होने को प्रदूषण कहते हैं। जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, रेडियो एक्टिव प्रदूषण से पर्यावरण बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। नदियां दूषित हो चुकी है।
आधुनिक प्रौद्योगिकी ने अपनी प्रक्रियाओं से अनेक प्रकार की विषाक्त गैसों एवं विषाक्त रसायन युक्त अपजलों के माध्यम से जल, थल एवं वायु सभी तत्वों को प्रदूषित कर दिया है। भारत में पर्यावरण प्रदूषण का सबसे प्रमुख कारण है देश की अधिकांश जनता का अशिक्षित एवं गरीब होना। जल प्रदूषण का मुख्य कारण मानव या जानवरों की जैविक या फिर औद्योगिक क्रियाओं के फलस्वरूप पैदा हुए प्रदूषकों को बिना किसी समुचित उपचार के सीधे जलधाराओं में विसर्जित कर दिया जाना है। एडवोकेट अद्वैत मनोहर के नेतृत्व वाली विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन की नई टीम ने शनिवार को आयोजित सत्तासीवीं वार्षिक आम सभा में पदभार संभाल लिया। उल्लेखनीय है कि पिछले दिनों नई कार्यकारिणी को अगले तीन वर्षों के लिए निर्विरोध निर्वाचित किया गया है। आम सभा की अध्यक्षता निवर्तमान अध्यक्ष एडवोकेट आनंद जायसवाल ने की है। इस दौरान विभिन्न विषयों पर चर्चा की गई। जायसवाल ने अपने भाषण में कहा कि वीसीए की नौ टीमों ने बीसीसीआई स्पर्धाओं में श्रेष्ठता हासिल की, जबकि दो में उपविजेता होने का गौरव प्राप्त किया। उनके सहयोग के लिए कार्यकारिणी सदस्यों का आभार माना। जायसवाल ने नवनिर्वाचित अध्यक्ष अद्वैत मनोहर का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया और सभा में उपस्थित सदस्यों का आभार माना। वार्षिक आम सभा में संगठन के पूर्व अध्यक्ष और बीसीसीआई एवं आईसीसी के पूर्व चेयरमैन एडवोकेट शशांक मनोहर भी मौजूद थे। वीसीए की नई टीम में एडवोकेट अद्वैत मनोहर अध्यक्ष, डॉक्टर अविनाश देशमुख उपाध्यक्ष, हेमंत गांधी सचिव, शरद पाध्याय संयुक्त सचिव, अर्जुन पाठक कोषाध्यक्ष, कार्यकारी सदस्य एडवोकेट आनंद देशपांडे का समावेश है। सीनियर पुरुष टीम चयन समिति में सुहास फड़क्कर, चंद्रशेखर आतराम, नईम रज्जाक को शामिल किया गया है। जूनियर समिति में मनोज गोगटे, पी विवेक, रुचित भल्ला का समावेश है। भाजपा पार्षद व उनके परिजनों को पिकनिक पर ले जाने का मामला चुनाव आयोग तक पहुंच गया है। कांग्रेस उम्मीदवार छोटू भोयर ने संबंधित मामले की शिकायत चुनाव आयोग से करते हुए भाजपा उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले की उम्मीदवारी रद्द कर मामला दर्ज करने की मांग की है। भोयर की शिकायती पत्र में आरोप लगाया गया है कि भाजपा उम्मीदवार विधान परिषद चुनाव के पहले अपने निर्वाचन क्षेत्र से लगभग 2000 लोगों को पिकनिक पर ले गए हैं। इसमें कई मतदाता एवं उनके परिजनों का समावेश है। इन मतदाताओं व उनके परिजनों को अलग स्थानों पर रखा गया है। इसमें लखनऊ, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात, गोवा, वैष्णो देवी आदि स्थानों का समावेश है। उन्हें बड़े होटलों में ठहराया गया है। विमान की टिकट, होटल पर भारी खर्च किया गया है। इसके अलावा मतदाताओं को पैसे भी दिए गए हैं। यह राजनीतिक दल व उम्मीदवार पर लागू मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का खुलेआम उल्लंघन है। अतः इस मामले में जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार कार्रवाई होनी चाहिए। Nagpur महानगर पालिका के सत्ता पक्ष नेता अविनाश ठाकरे ने इस मुद्दे पर कहा कि कांग्रेस उम्मीदवार को भारी पराजय का डर सताने लगा है, इसी वजह से वे ऐसे तथ्यहीन आरोप लगा रहे हैं।
हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया बहुउद्देशीय सेवा संस्था की ओर से ग्यारहवा अजीमुशान इज्तिमाई सामूहिक शादी समारोह हर साल के अनुसार रविवार 26 दिसंबर को स्थानीय हंसापुर स्थित नाल साहब चौक पर आयोजन किया गया है। सेवा संस्था के अध्यक्ष मोहम्मद साजिद ने बताया कि सामूहिक शादी समारोह में 15 जोड़े विवाहबद्ध होंगे। संस्था के द्वारा दुल्हा दुल्हन प्रत्येक जोड़े को कुरान शरीफ, जानमाज, पलंग, बिस्तर, अलमारी, कूलर तथा शादी की परिधान भेंट स्वरूप दिए जाएंगे। साथ ही बाहर गांव से आए दुल्हा दुल्हन, उनके परिजन व मेहमानों की ठहरने की तथा उनके दावत भोजन की व्यवस्था भी की जाएगी। सामूहिक शादी समारोह को सफल बनाने के लिए संस्था के पदाधिकारी मोहम्मद निसार भाई, हाजी फिरोज शेख, हाजी मोहम्मद वकील, प्रशांत गुप्ता, मौलाना जुबैर, मोइन खान, बबलू खान, शेख असलम आदि प्रयासरत हैं। केंद्रीय सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत Nagpur के क्षेत्रीय कौशल विकास पुनर्वसन व दिव्यांगजन सशक्तिकरण केंद्र सीआरसी Nagpur तथा Ali Yavar Jung National Institute of Speech and Hearing Mumbai की ओर से अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिन के उपलक्ष्य में दिव्यांग बच्चों और उनकी माताओं के लिए बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान में जंगल सफारी का आयोजन किया गया। जंगल सफारी को जिला परिषद Nagpur के अतिरिक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी कमल किशोर फुटाने ने यशवंत स्टेडियम स्थित सीआरसी Nagpur कार्यालय से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। बच्चे जब बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान पहुंचे तो उनका स्वागत सीआरसी Nagpur के निदेशक प्रफुल्ल शिंदे ने किया। इस अवसर पर बच्चों ने जंगल सफारी का खूब लुत्फ उठाया। इस कार्यक्रम में सीआरसी Nagpur के अधिकारी और कर्मचारीगण उपस्थित थे। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत कार्यरत क्षेत्रीय जैविक खेती केंद्र गौंडखेरी Nagpur की ओर से जैविक खेती और जैविक उत्पादन प्रमाणन विषय पर जागरूकता कार्यक्रम सिविल लाइंस Nagpur स्थित विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के हॉल में आयोजित किया गया। कार्यक्रम में डॉक्टर ए एस राजपूत क्षेत्रीय निदेशक मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। कार्यक्रम में केंद्र के क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर ए एस राजपूत ने जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए और जैविक उत्पादकों के लिए एक मंच तैयार करने हेतु साप्ताहिक बाजारों के आयोजन का सुझाव दिया। उन्होंने गौशालाओं को सुदृढ़ और सुव्यवस्थित करने का सुझाव दिया। वीआईए के सदस्यों ने जैव ईंधन उत्पादन इकाइयों की स्थापना के विचार को आगे बढ़ाने के लिए जनवरी 2022 के अंतिम सप्ताह में गौशाला मालिकों के साथ प्रादेशिक जैविक खेती केंद्र Nagpur में एक परिषद आयोजित करने का निर्णय लिया। विदर्भ के 13 लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया ने चेंबर के प्रतिनिधि मंडल के साथ महाराष्ट्र के ऊर्जा मंत्री एवं Nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत को प्रतिवेदन देकर व्यापारिक प्रतिष्ठानों में उपस्थित व्यक्तियों के मास्क न लगाने हेतु व्यापारियों से जुर्माना वसूली के राज्य सरकार के आदेश का विरोध करते हुए राज्य सरकार के इस आदेश को तुरंत निरस्त करने का निवेदन किया। अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया ने कहा कि 27 नवंबर को आदेश में आपकी सरकार द्वारा निकाले गए आदेशानुसार किसी दुकान में कोई भी व्यक्ति बिना मास्क के पाया जाता है तो उसका हर्जाना व्यापारी वर्ग से दस हजार से पचास हजार रुपए तक वसूला जा सकता है। वह कोई व्यक्ति अगर सड़क पर बिना मास्क के पाया जाता है तो प्रशासन उस व्यक्ति से केवल पाँच सौ रुपये हर्जाना ही वसूल करेगा।
यह कहाँ तक न्याय संगत है? गत दो वर्षों से पूरे देश के साथ महाराष्ट्र राज्य की जनता एवं व्यापारी कोरोना महामारी से लड़ रही है। इस महामारी के खिलाफ प्रशासन व व्यापारियों ने समन्वयक बनाकर काम करते हुए सफलता पाई, लेकिन गत सप्ताह से विदेशों के साथ देश में पुनः इस महामारी ने अपना विकराल रूप दिखाना शुरू कर दिया है। स्थानीय गांधी सागर रुईकर रोड स्थित नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के कार्यालय में गोलीबार गांजा खेत व्यापारी संघ के नवनिर्वाचित पदाधिकारियों का सत्कार समारोह संपन्न हुआ। प्रमुख अतिथि के रूप में महाराष्ट्र प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस की महासचिव, Nagpur महानगर पालिका के पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष, वरिष्ठ नगर सेविका आभा बिज्जू पांडे उपस्थित थी। प्रमुख अतिथि आभा पांडे के साथ नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा, नवनिर्वाचित अध्यक्ष महेश श्रीवास, महासचिव स्वप्निल अहिरकर मंच पर विराजमान थे। गोलीबार गांजा खेत व्यापारी संघ की पूरी कार्यकारिणी का आभा बिज्जू पांडे के हाथों शॉल, श्रीफल तथा पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। आभा बिज्जू पांडे का संस्था के अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा ने शॉल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ तथा स्मृति चिन्ह देकर स्वागत किया। आभा पांडे ने व्यापारी समुदाय को किसी भी तकलीफ में हर संभव सहायता प्रदान करने का मानस व्यक्त किया। उन्होंने नवनिर्वाचित पदाधिकारियों को अपनी ओर से बधाई तथा शुभकामनाएं दी। संस्था के अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा ने कहा कि हमने परंपरा का निर्वाह किया है। नवनिर्वाचित पदाधिकारियों का संस्था की ओर से आभा पांडे के हाथों स्वागत करना अभिनंदनीय है। अखंड भारत विचार मंच के तत्वावधान में हर साल की तरह इस साल भी मानकापुर स्थित कार्यालय में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। संगठन के अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने बताया कि रक्तदान हमेशा की आवश्यकता है। गंभीर बीमारियों से जूझना हो या दुर्घटना के बाद जीवन और मृत्यु के बीच की लड़ाई में जीत हासिल करना हो, रक्त की एक एक बूंद बहुत महत्वपूर्ण और कीमती है। उपाध्यक्ष भागवत सिंह खंगार ने बताया कि संगठन की ओर से प्रतिवर्ष यह आयोजन किया जाता है। शिविर में बड़ी संख्या में युवाओं ने देश व मानव सेवा के लिए अपना रक्तदान किया। यह शिविर हेडगेवार रक्त पेढ़ी के सहयोग से आयोजित किया गया है। आयोजन की सफलता के लिए वरिष्ठ मार्गदर्शक लोकनारायण पांडे, मुन्ना पांडे, रामाश्रय मिश्रा, नरेंद्र शुक्ला, वसंत बावनकुले, माटे, आमोद राय, कमलेश राय, रणविजय सिंह, रुपेश राय, अजय महोबे, विनोद ढोबले, अजित मिश्रा, ओम सरोदे, मीता गुप्ता, लक्ष्मी तिवारी, शत्रुघ्न तिवारी, कांता प्रसाद मिश्रा, दूधनाथ पटेल, संतोष दुबे, जितेंद्र पांडे, लालचंद मिश्रा आदि सदस्यों ने प्रयास किया।
तो NAGPURHulchal में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।